ट्विन टावर्स पर बहुत बड़ा खुला सा SIT रिपोर्ट ने किया परदाफाश पहली बार दस्ता वेजों में दर्ज हुआ करप्शन विल्डर्स और अधिकारियों की मिली भगत का हुआ बहंडा फोड एक धमाका हुआ और प्रेश्ट चार की इमारत जमीदोस हो गई नौईडा के ट्विन टावर्स को लेकर बड़ा चोकाने वाला खुलासा हुआ है SIT की 46 पन्नों की रिपोर्ट में अवैद निर्माण और करप्शन को लेकर ये खुलासा किया गया है SIT रिपोर्ट में उन तमाम जिम्मेदार अधिकारियों के नाम बताए गए हैं जिनकी देखरेख में ट्विन टावर्स का अवैद धंक से निर्माण हुआ नौईडा में करप्शन के ट्विन टावर्स को धस्त होते हुए पूरी दुनिया ने देखा था आई आपको बताते हैं 46 पेजों की इस SIT रिपोर्ट में क्या कुछ बड़े खुला से हुए है मनजूरी से पहले ही टावर्स का निर्माण शुरू कर दिया गया था मनजूर नक्ष़ के मताबिक नहीं हुआ कंस्ट्रक्शन हर टावर में दो मैंजिला जादा बनाई गई फायर, स्टेरकेस के बिना ही एनोस सिध्ये दी गई बिलडर और नॉड़ा अथोरिटी के बीच मिली भगत हुई बिलडर के फायदे के लिए सुप्रीम कोट गई नॉड़ा अथोरिटी दो टावरों के बीच वाली दूरी का नियम तोड़ा गया 18 मीटर की दूरी वाले नियम का उलंगन हुआ SIT रिपोर्ट के अनुसार मंजूरी मिलने से 5 महीने पहले ही Twin Towers का निर्मान शुरू कर दिया गया था सवाल ये है कि आखिर किसकी मिली भगत से कुतुम मिनार से उंचे टावर बनते रहे सालो सालो तक ये टावर बनते रहे लेकिन उन्हें रोकने की कोशिश क्यों नहीं की गई आईए अब आपको बताते हैं कौन-कौन से वो अधिकारी है जिनका नाम SIT रिपोर्ट में शामिल है SIT रिपोर्ट में नौईदा अथोरिटी के पूर्च सीईओ देवदत संजीव शरन बलविंदर सिंग एक दिवेदी मोहिंदर सिंग का नाम है लेकिन इस मामले में दर्ज FIR में देवदत संजीव शरन बलविंदर सिंग के नाम नहीं है रिपोर्ट के अनुसार नर्डा अथोरिटी ने 26 नवंबर 2009 को ट्विंट टावर्स के निर्मार की मनजूरी दी लेकिन जुलाई 2009 में ही इसका काम शुरू हो गया था वहीं इस इमारत के लिए सेफटी सर्टिफिकेट 22 सितंबर 2009 को दिया गया था SIT रिपोर्ट में इस बात का भी जिक्र है कि बिल्डर्स और अधिकारियों की मिली भगत से ब्रेश्ट्रक चार की ये 900 फ्लैट वाली दो इमारतें खड़ी हुई थी रिपोर्ट में सला दी गई है कि आरोपी अधिकारियों के खिलाफ जांच विशेशग्य एजेंसियों दोरी कराई जाए हाला कि अभी तक जांच शुरू नहीं हो पाई है उदर सूपर्टेक के CMD RK अरोडा ने कहा कि सभी नियोमों का पालन किया गया था उन्होंने SIT रिपोर्ट को नकारते हुए कहा कि नौलडा की हर अथोरिटी ऐसे ही बनी है उन्होंने कहा कि अगर सूपर्टेक Emerald Court अवैध है तो सभी अथोरिटी अवैध है इस जाच रिपोर्ट के संदर्व में राज्य सरकार के मंतरी नंद कुपान लंदी ने कहा कि एक विदोशी को बक्षा नहीं जाएगा और सभी के खिलाफ कारवाई होगी आपको बता दें 28 अगस्त को दोपहर धाई बजे नौईडय के ट्विन टावर्स को गिरा दिया गया था जो एक एधिहासिक पल था और भष्टा चार के खिलाफ एक बहुत बड़ा संदेश